साथियों, आज गाउं गाउं में एक सार किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं, आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं, स्वच्छता अभ्यान चलाए जा रहे हैं, पुरा देश आज दिपावली मना रहा है। आज शाम घर घर राम जोती प्रजवलित करने की तैयारी है। कल मैसरी राम के आशिरवाद से दनोश कोड़ी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था। जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे, वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था। उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम मप्रयास था। वहाँ पर मैंने पुष्ट बंदना की, वहाँ मेरे भीतर एक विस्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था। उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और सुब दिशाने बढ़ेगा। अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दोरान, मैंने उन स्थानों का चरन प्रस करने का प्रयास किया, जहां प्रभु राम के चरन पढ़े थे। चाहे वो नासिक का पंचवटी दाम हो, करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो, आंदर प्रदेश में लेपाक्षी हो, स्री रंगम में रंगनात स्वामी मंदीर हो, रामेश्वरम में स्री रामनात स्वामी मंदीर हो, या फिर धनुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सव भाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कन कन से जुड़े हुए राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को चुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुस्ट इससे अधीक डेश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग-अलग भाशाओं में रामायान सुनने का अवसर मिला है लेकिन विशेस कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायान अलग-अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशित करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंते यश्मिन इती रामह हर्थात जिसमें रम जाए वही राम है